कपिल देव ने team India के खिलाड़ियों को लगाई लताड़, दिया यह बड़ा बयान। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों 2007 के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि team India किसी आईसीसी टूर्नामेंट के नॉकआउट स्टेज में पहले ही आउट हो गई है। आईसीसी t20 world cup 2021 में team India के नॉकआउट में नहीं पहुँचने को लेकर पूर्व कप्तान और भारत के बेस्ट ऑलराउंडर में शामिल रहे कपिल देव ने मौजूदा खिलाड़ियों की जमकर क्लास लगाई है। कपिल देव ने भारत के इस प्रदर्शन के लिए इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल को भी जिम्मेदार ठहराया है। विराट कोहली की कप्तानी वाली team India को लीग राउंड में पहले दो मैच में लगातार हार झेलनी पड़ी। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड से हारने के बाद team India का टूर्नामेंट से बाहर होना लगभग तय हो गया था और न्यूजीलैंड की रविवार को अफ़गानिस्तान के खिलाफ जीत ने भारत का दरवाज़ा एकदम ही बंद कर दिया। कपिल देव ने एबीपी न्यूज़ पर कहा, समय आ गया है कि हम अब भविष्य पर ध्यान दें। आपको अभी से प्लानिंग शुरू करनी होगी। मुझे ऐसा लगता है कि आईपीएल और वर्ल्ड कप के बीच में थोड़ा गैप होना चाहिए था। कपिल देव ने कहा कि भारतीय खिलाड़ियों की प्राथमिकता आईपीएल खेलना है और देश के लिए टूर्नामेंट खेलने को वो प्राथमिकता नहीं देते हैं। कपिल देव ने साथ ही कहा कि बीसीसीआई को इस बारे में सोचना चाहिए। उन्होंने आगे कहा, जब खिलाड़ी आईपीएल में खेलने को देश के लिए खेलने से ज़्यादा प्राथमिकता देते हैं तो हम क्या कह सकते हैं? खिलाड़ियों को देश के लिए खेलने में गर्व होना चाहिए। मुझे उनकी फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में नहीं पता है तो मैं इस पर कोई comment नहीं करूँगा, लेकिन मुझे लगता है कि आपके लिए पहले देश आना चाहिए और उसके बाद आईपीएल फ्रेंचाइजी टीम। मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आप फ्रेंचाइजी टीम के लिए नहीं खेलिए, लेकिन अब यह बीसीसीआई की ज़िम्मेदारी बनती है कि वह खिलाड़ियों को बेहतर तरीके से मैनेज करें। इन गलतियों को नहीं दोहराना है और यही इस टूर्नामेंट में हमारी सबसे बड़ी सीख है। दोस्तों, आप भी कपिल देव के इस बयान पर अपनी महत्वपूर्ण राय comment करके comment सेक्शन में ज़रूर बताएँ। ज़्यादा जानकारी और Cricket के अन्य तमाम खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।